मुद मंगलमय संत समाज, धर्म प्रेमी सज्जनों, श्रद्धा मूर्ति देवियों, तिथि के अनुसार gurupurnima का पर्व आज से दस दिन पहले मनाया जा चुका है, लेकिन हम कभी भी कहीं भी किसी भी समय अपने इष्ट और guru को याद करने के लिए स्वतंत्र हैं। केवल एक दिन gurupurnima के दिन ही हम guru की याद करें और बाकी दिन भूल जाएं तो इसका कोई मतलब और महत्व नहीं रह जाता। चाहे guru हो, चाहे ज्ञान हो, चाहे विवेक विचार की बातें हो, ये बातें हर समय मननीय और विचारणीय हैं। आज kabir bramhcharini ashram nawagao में हम सब एकत्र हुए हैं एक gurupurnima का पर्व मनाने के लिए। एक उत्सव के रूप में छोटा सा कार्यक्रम आयोजित है। guru का क्या महत्व है जीवन में, सब भली भांति परिचित हैं। guru जीवन दाता है। माता पिता जन्म देते हैं, जीवन नहीं देते। माता पिता जन्मदाता है और guru जीवन दाता है। कि जीवन में क्या करना है, कैसे करना है, आगे कैसे बढ़ना है, जीवन का उद्देश्य क्या है, ज्ञान देने वाले कौन? guru है। guru न मिले होते तो हमें विद्या का ज्ञान कैसे होता, अक्षर ज्ञान कैसे होता, अनेक विषयों का ज्ञान कैसे होता। और जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जहां guru की आवश्यकता ना होती हो। छोटी सी छोटी बात किसी न किसी से सीखनी होती है।
हमें खाट बुनना नहीं आता, लेकिन हम खाट बुनना चाहते हैं तो किसी से सीखना पड़ेगा। तो खाट बुनने के लिए उसके पास जाना होगा जो खाट बुनना अच्छी तरह से जानता, तो उसके लिए वो गुरु हो गया। ऐसे जीवन में अनेक कलाएं होती हैं जिन्हें बहुतों से सीखना होता है। लेकिन आज जो gurupurnima है या जो गुरु आषाढ़ पूर्णिमा को जो gurupurnima मनाते हैं लोग, वो उस गुरु के लिए होता है जो ज्ञानदाता है, जो हमें आत्मबोध देने वाले होते हैं। इसलिए कहा गया है गुरु समान दाता नहीं, याचक शिष्य समान। तीन लोक की संपदा सो गुरु दीन्हा दान। इस दुनिया में गुरु के समान कोई दाता नहीं है और उस दान को ग्रहण करने वाले शिष्य के समान कोई याचक नहीं है। गुरु तीनों लोकों की संपदा, तीनों लोकों की संपत्ति शिष्य को दान में दे देते हैं। लाक्षणिक कथन है। गुरु दाता है किसका? ज्ञान दान करने वाले, आत्मबोध देने वाले, हमारे आत्मतत्व का परिचय कराने वाले गुरु होते हैं। और जिसे अपने आत्मतत्व का बोध मिल जाता है और उस बोध के अनुसार से जिसके जीवन की रहनी बन जाती है, उसकी सारी दरिद्रता समाप्त हो जाती है। देखो, एक दरिद्रता होती है बाहर की दरिद्रता, जिसके पास रहने को मकान ना हो, खाने को अन्न ना हो, भोजन ना हो, पहनने को कपड़े ना हो, बहुत मुश्किल से जिन्हें ये चीज़ें मिलती है वो भौतिक रूप से दरिद्र है। और ऐसी जो दरिद्रता है बहुत ही दुखदाई है। गोस्वामी जी ने मानस में ये कहा है, नहीं दरिद्र सम दुख जग माही।
दरिद्रता के समान इस दुनिया में और कोई दुख नहीं है। दरिद्रता का अर्थ क्या होता है? सुबह से शाम तक काम करने के बाद भी जिस आदमी को भरपेट एक टाइम भी भोजन न मिलता हो, जिसे आधा पेट खाकर ही रह जाना होता हो, दिन भर काम करने के बाद जिसके पास रात्रि विश्राम करने के लिए कोई छाया ना हो, अपना कोई, अपनी कोई झोपड़ी भी ना हो, वह आदमी दरिद्र है। और निश्चित है कि ऐसी जो दरिद्रता है बहुत दुखदाई है। हमारी कामना होनी चाहिए कि ऐसी दरिद्रता दुनिया में किसी को ना मिले, किसी को ना हो। तो गोस्वामी जी ने यह तो कह दिया, नहीं दरिद्र सम दुख जगमाही, दरिद्रता के समान कोई दुख नहीं है। लेकिन गोस्वामी जी ने ये नहीं कहा कि पैसा मिलन सम सुख कछु नहीं या धन मिलन सम सुख कछु नहीं। यदि पैसा मिलने से आदमी सुखी होता तो हर आदमी सुखी हो जाता। गोस्वामी जी ने ऐसा नहीं कहा, क्योंकि उन्हें मालूम था कि पैसे से सुख नहीं मिलने वाला है। पैसे से सिर्फ सुविधा मिलेगी, आराम मिलेगा, जीवन निर्वाह की चीज़ें मिलेगी, लेकिन मन का दुख खत्म हो जाएगा ऐसा नहीं है। चाहे गोस्वामी जी ये भी नहीं कहा कि पद मिलन सुख कछु नहीं, कि तुम बड़े नेता बन गए, सरपंच बन गए, एमएलए बन गए, एमपी बन गए, मंत्री बन गए, प्रधानमंत्री बन गए, बड़े सुखी हो गए। गोस्वामी जी ने ऐसा नहीं कहा। राजा बन गए सुखी हो जाओगे, ऐसा भी नहीं कहा गोस्वामी जी ने। गोस्वामी जी ने यह भी नहीं कहा कि साधु बनन के समान कोई सुख नहीं है या गुरु बनने के समान कोई सुख नहीं है। उन्होंने क्या कहा? संत मिलन सम सुख कछु नहीं। संतों के मिलने के समान कोई सुख नहीं। क्यों? संत जीवन जीने का मर्म बताते हैं। संत हमारा जो वास्तविक धन है, जो धन हमारे हृदय में छिपा हुआ है, आत्मधन, रामधन, जिसके लिए मीराबाई ने कहा था कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। संत उस राम रतन धन का परिचय कराते हैं और जो संत है वो गुरु होते हैं, जिन्होंने हमें अपने आत्मधन का, जीवधन का, राम रतन धन का सही ज्ञान हमें करवा दिया, वो हमारा गुरु हो गया।
और जब आत्मधन का परिचय मिला तो सारी दरिद्रता समाप्त हो गई, क्योंकि पता चल गया कि मुझे अब वो धन मिल, मिल गया है जो धन कभी छूटने वाला नहीं है। बाहर का धन मिलता है, छूट जाता है, चोर डाकू चुरा करके ले जाते हैं, राजा भी छीन लेते हैं, अब परिवार वाले बंटवारा कर लेते हैं, लेकिन हमारे आत्मधन का बंटवारा, हमारा जो ज्ञान धन है, आत्मबोध का धन है, इसका बंटवारा कोई नहीं कर सकता। इसे कोई चोर चुरा नहीं सकता, डाकू लूट नहीं सकता, राजा इसमें टैक्स नहीं लगा सकता। हम जहाँ हैं वहाँ। और फिर जब आत्मधन का परिचय हुआ तो सारा भय खत्म हो गया कि क्योंकि जो मेरा है वो छूटने वाला नहीं है। याद रखो, जो छूटता है वो हमारा नहीं है, हमारा वह है जो हमसे छूटता नहीं। घर छूटता है, परिवार छूटता है, मकान छूटता है, मठ मंदिर छूटते हैं, रुपये पैसे छूटते हैं, पद प्रतिष्ठा छूटते हैं, लेकिन हमारा आत्मा, हमारा जीव, हमारा राम हमसे कभी छूटने वाला नहीं है। और गुरु शिष्य को इसी का दान देते हैं। इसलिए कहा गया है कि गुरु समान दाता नहीं, गुरु के समान कोई दाता नहीं है। जो ज्ञान दान दे करके, आत्मदान दे करके अनादिकाल की हमारी दरिद्रता को मिटा सके, मिटा दे। उस आत्मदान को, उस ज्ञान दान को ग्रहण करने वाले जो शिष्य है वही सच्चा याचक है। लोग पैसा मांगते हैं, पैसा आएगा आपको थोड़ा सा निर्वाह हो जाएगा, लेकिन छूट जाएगा। आप किसी भिखारी को कुछ पैसा देकर अपने समान धनवान नहीं बना सकते, लेकिन गुरु ज्ञान दे करके, आत्मबोध दे करके शिष्य को अपने समान बना लेता है। गुरु ने जो आत्मज्ञान का दान दिया, उस दान को जो शिष्य ने ग्रहण कर लिया वह भी गुरु के समान ही बन गया। बा-, भले बाहर से शरीर से वो शिष्य है, लेकिन अंदर से वह गुरु के समान बन गया। ऐसा उपकारी और कौन होगा? इसलिए कहा गया उपकारी में उपकार गुरु, गुरु सम अन्य न आन। उसी गुरु की याद करना है हमको याद।
उसके लिए करना क्या है? तैयारी, समर्पण। जैसे भी सुन रहे थे एकलव्य के उदाहरण के, एकलव्य ने अंगूठा तुरंत काट कर दे दिया बिना सोचे विचारे। समर्पण भाव। जब हमारे अंदर समर्पण भाव होगा तब वो गुरु का ज्ञान हम ग्रहण कर पाए। कहा गया है शिष्य को कैसे होना चाहिए और साथ साथ गुरु को कैसे होना चाहिए। शिष्य तो ऐसा चाहिए सर्वस्व गुरु को दे। शिष्य ऐसा होना चाहिए कि अपना सर्वस्व गुरु को दे दे। अब सर्वस्व क्या है ये समझने की बात होगी। आजकल शिष्यों के, भक्तों के धन, जमीन, मठ, मकान को समर्पित करने वाले गुरु तो मिलेंगे। ये गुरु नहीं है, गुरु के नाम पर धंधेबाज हैं। थोड़ी कड़वी बात हो जाएगी यहाँ पर। गुरु वह है जिसे भौतिक धन की लालसा नहीं होती, भौतिक धन की कामना नहीं होती। गुरु कोई जमीन अपने मठ में अपने नाम पर लिखवाना नहीं चाहता। वो तो संसारी लोग, भले साधु का कपड़ा पहना होगा, लेकिन जो कहता है ये जमीन मेरे नाम लिख दो, ये मठ मेरे नाम लिख दो, वो संसारी व्यक्ति है, कपड़ा साधु का होगा। एक गृहस्थ में और साधु में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि लोभ आ गया मन में ना। जिसके मन में लोभ है वो संसारी, और जिसके मन में संतोष है वो साधु, चाहे कपड़ा किसी का पहन लो। तो कहा गया है कि शिष्य तो ऐसा चाहिए सर्वस्व गुरु को दे। शिष्य ऐसा होना चाहिए जो सर्वस्व अपने गुरु को दे दे, लेकिन गुरु, गुरु को ऐसा चाहिए उनमें कछु न ले। कि गुरु ऐसा हो कि उनमें कुछ न ले। इसका मतलब क्या होता है? क्योंकि गुरु से हमें ज्ञान ग्रहण करना है ना, गुरु से हमें आत्मबोध ग्रहण करना है, गुरु से हमें कल्याण का भाव ग्रहण करना है, तो क्या करना होगा? अपने भीतर को खाली करना होगा। जैसे मेरे पास एक गिलास है, उस गिलास में पानी भरा है। किसी व्यक्ति ने कहा कि मैं तुम्हें दूध देना चाहता हूं। मैं कहा बड़ी अच्छी बात, आप मुझे दूध दे दीजिए। तो वो कहता है ये तुम्हारा गिलास है ना, इसमें पानी भरा हुआ है, इस पानी को फेंक दो, तभी इस गिलास में मैं दूध डालूंगा। तो मैं क्या कहता हूँ, पहले तुम दूध मुझे डाल, मुझे दे दो, तब पानी फेंकूंगा। कोई उपाय है?
मैं कहूं अच्छा तुम तो मुझे बेवकूफ़ बना रहे हो, मैं पानी फेंक दूं और तुम दूध, और तुम दूध मुझे ना दो, तो न दूध मिला ना मैं, अब मेरा पानी भी गया तो, तो मैं तो गड़बड़ घोटाले में चला गया। इसलिए इसी गिलास में पहले तुम दूध डालो, फिर मैं पानी फेंकूंगा। है कोई उपाय? कोई उपाय नहीं है। दूध चाहिए तो हमें पानी फेंकना पड़ेगा, पहले विश्वास रखना होगा। ऐसे ही गुरु से यदि ज्ञान चाहिए, गुरु से यदि आत्मबोध चाहिए, यदि ये कह सकते हैं शांति चाहिए, कल्याण चाहिए, आनंद चाहिए, तो करना क्या होगा? सर्वस्व देना होगा। ये सर्वस्व क्या है? अपने हृदय में जितनी मलिनताएं हैं, इस जीवन में जितने भी दोष दुर्गुण हैं, छल कपट है, सब कुछ का त्याग ये गुरु को देना है। गुरु को देने के लिए असली दक्षिणा क्या होती है, असली भेंट क्या होती है? हम गुरु के पास जाते हैं, किसी संत के पास जाते हैं, कुछ फल ले जाते हैं, कुछ नारियल ले गए, या कुछ पैसा चढ़ा दिए, कुछ खाने पीने की चीज़ दे दिए, कपड़ा दे दिए, घंटों में ख़त्म। गुरु को भेंट देने के लिए कोई ऐसी चीज़ है जिसे हम दे दें और दे करके वापस ना लें, इसे देने के पश्चात हमारे भीतर में शांति आ जाए, सुख आ जाए, आनंद की धारा बहने लग जाए, हमारी दर्दता खत्म हो जाए, वो क्या है? अपना अहंकार। अपने भीतर में जो कामना है, लालसा है, ईर्ष्या द्वेष है, बैर विरोध, मतलब कहना चाहिए हम जीवन में जो दोष दुर्गुण है, शिष्य ऐसा चाहिए सर्वस्व गुरु को दे, इनको गुरु को चढ़ा दो। क्योंकि जब तक हृदय में छल कपट है, द्वेष है, ईर्ष्या है, घृणा है, बैर विरोध है, लोभ मोह है, तो ज्ञान कैसे आएगा उसमें? भाई हृदय तो एक ही है ना, तो उसी हृदय में अज्ञान, उसी हृदय में ज्ञान एक साथ तो नहीं होगा। उसी मन में, उसी हृदय में अहंकार, उसी हृदय में सरलता विनम्रता, ये तो नहीं होने वाला है। तो अपने को बिल्कुल खाली कर दें। हमारे कबीर पंथ में रोज एक साखी अनेक बार बोली जाती है और सबको याद होगी। बंदों सन्मुख पारखी शीश भेंट धरी हाथ, बचन उचारो बंदगी सत्य प्रेम के साथ। मैं वंदना करता हूं, किसकी वंदना करता हूं? पारखी की वंदना करता हूं। पारखी का मतलब होता है परख करने वाला, छानबीन करने वाला, छानबीन करके किसी चीज़ को ग्रहण करने वाला, किसी को छोड़ने वाला, वो पारखी है। साधु तो सभी हैं, जितने साधु हैं किसी भी मठ मंदिर में, किसी भी कपड़े में, वैसे आदरणीय सब हैं। यदि वो सही ढंग से साध-, से साधना का काम कर रहे हों, साधु रहनी में चल रहे हैं, तो सदगुरु कबीर ने कहा है, साधु साधु सब ही बड़े, अपनी अपनी ठौर, शब्द विवेकी पारखी ते माथे की मोर। अपनी अपनी जगह पर जितने साधु हैं सब बड़े हैं, सबको आदर सम्मान दो। लेकिन उन साधुओं में जो शब्दों का विवेकी है, जो विवेकी है वही पारखी है। parakh और विवेक अलग-अलग नहीं है, दोनों एक ही है। तो साधुओं में जो विवेकी है, जड़ और चेतन का विवेक करता है, बंध मोक्ष का विवेक करता है, सारासार का विवेक करता है, वो पारखी, वो सिरमुकुट है। उसी तरह यहाँ कहा गया है कि बंदों सन्मुख पारखी। मैं पारखी की वंदना करता हूँ। कैसे वंदना करता हूँ? शीश भेंट धरे हाथ, अपने सिर को काट करके हाथ में बंद, हाथ में भेंट रख करके। जब सिर काट दोगे बचेगा क्या? पैर काट दोगे जीवन चलेगा। अनेक लोग हैं लंगड़े हैं, पैर नहीं है, लंगड़ा आगे चलते हैं। हाथ काट दो दोनों तो भी जीवन चलेगा, आंखें नहीं रहेगी तो भी जीवन चलेगा, कान सुनाने पर तो भी जीवन चलेगा, और सिर काट दो तब फिर बचेगा क्या? सिर गया तो सब कुछ गया। कहते हैं अपने हाथों में सिर को भेंट रख करके मैं गुरु की वंदना कर रहा हूं। इसका मतलब सिर देने का अर्थ क्या होता है? अहंकार को देना, अहंकार का त्याग कर देना। जीवन में जो दोष दुर्गुण हैं, मन के जो विकार हैं, इनका समर्पण, इनको गुरु को चढ़ा दो। और जैसे हम गुरु को अपने अहंकार को चढ़ा देते हैं, अपने जीवन के दो दुर्गुण चढ़ा देते हैं, शेष क्या बच जाता है? हमारा मोक्ष, हमारा परमात्मा बच जाता है। हमारे भीतर शांति आ जाती है। जब तक हमारे हृदय में राग द्वेष है, ईर्ष्या है, घृणा है, बैर विरोध है, लोभ मोह है, लालच है, छल कपट है, कुछ भी कर लें, दिन रात गुरु की सेवा करते रहें, भक्ति कर रहे हैं, मंदिर जाकर पूजा पाठ करते रहोगे, जीवन में कभी शांति नहीं आएगी, क्योंकि भीतर कचरा सड़ रहा है ईर्ष्या द्वेष का, बैर विरोध का।
इस कचड़े को गुरु को चढ़ाओ। इसलिए कहा गया कि शिष्य तो ऐसा चाहिए सर्वस्व गुरु को दे। शिष्य ऐसा होना चाहिए जो सर्वस्व गुरु को दे दे, अपने भीतर के जितने दुर्गुण दोष हैं आज गुरु के पास आया सबको चढ़ा दे। लेकिन गुरु तो ऐसा चाहिए उनमें कछु न ले। गुरु वह है जो शिष्य के दोष को लेता नहीं है, क्योंकि दोष ले लेगा तो जी-, को गुरु जीवन ही खराब हो जाएगा। गुरु का अर्थ ही होता है जो निर्दोष हो या फिर निर्दोष होने के लिए साधना कर रहा हो। ये गुरु पूनम मनाने का अर्थ होता है, ये गुरु को याद करने का अर्थ होता है। हम हर साल gurupurnima मना लेते हैं, कुछ लोग इकट्ठे हो जाते हैं, संत आते हैं, गुरु आते हैं, पूजा कर लेते हैं, बंदई कर लेते हैं, आरती कर लेते हैं, भंडारा खाकर चले जाते हैं। जीवन तो वैसे का वैसा, परिवर्तन तो कहीं कुछ नहीं हुआ। तो gurupurnima मनाने का अर्थ क्या हुआ? किस लिए मना रहे हैं? खीर पूड़ी खाने के लिए? ये तो तुम अपने घर में खा सकते हो, बना करके, बढ़िया बना कर खा सकते हो। gurupurnima मनाने का अर्थ होता है, एक, एक बात ये सोच लें, जैसे हम लोगों ने गत वर्ष gurupurnima मनाया था और आज मना रहे हैं, साल भर का अंतर हुआ। तो जब आज, आज हम लोग इकट्ठे हुए हैं तो ये सोचें कि जब गत वर्ष में gurupurnima मनाया था, अब यहाँ आया था या कहीं अन्य आश्रम में गया था, आज मना रहे हूँ, तो इस साल भर के भीतर मेरे जीवन के कौन-कौन से गलत आदत का मैंने त्याग किया है, कौन-कौन सी गलती को मैंने छोड़ा है, क्या-क्या कमी मुझसे दूर हुई और कौन-कौन सी अच्छी आदतें मैंने बना ली, कौन-कौन से सद्गुण मेरे जीवन में आए, मेरे मन की चंचलता कितनी दूर हुई, मेरे मन का विकार कितने दूर हुआ। और यदि थोड़ा भी मन के विकार दूर हुए, थोड़ी सी गलती में, गलतियों में कमी आई, थोड़े से गलत कर्म कम हुए, अच्छे कर्म बढ़ गए, अच्छा व्यवहार हमने कर लिया, स-, भक्ति सेवा के मार्ग में पहले थोड़ा ज़्यादा लग गए, अहंकार थोड़ा सा घट गया, तो समझ लेना हमारा gurupurnima मनाना सार्थक हो गया, सफल हो गया। इसी के लिए आते हैं हम, और यही इसका अर्थ भी होता है।
तो आज हम लोग इकट्ठे हुए हैं, कहीं भी हो, हर आदमी यहाँ जितने भी इकट्ठे हैं किसी न किसी गुरु से जुड़े हुए हैं। ये सोचना है कि गुरु से जुड़ने के पश्चात जीवन में कितना क्या परिवर्तन हुआ। अब परिवर्तन नहीं हुआ तो एक निगुरा व्यक्ति में और एक सगुरा व्यक्ति में अंतर क्या हुआ। कंठी पहन लिए तो इतने से मत समझ लेना कि हम गुरु के चेले बन गए, गुरुमुख हो गए। और कोई कंठी नहीं मिला है, वो निगुरा व्यक्ति है, साकट है, ऐसा सोचना ही भ्रम है। अहंकार आ जाएगा, हम तो कंठी पहन लिए हैं, माला ले लिए हैं, देखो ये कंठी माला नहीं पहने, ये छोटे हम बड़े, यही अहंकार डुबाएगा हमको। अंतर क्या है दोनों में? हम गुरु से दीक्षा ले लिए हैं, कंठी माला पहन लिए, गुरु गुरु मंत्र ले लिए हैं। यदि हमारा झूठ बोलना थोड़ा कम हुआ, हमारा कटु बोलना थोड़ा कम हुआ, हमारा गाली देना कम हुआ, लो, लोभ करना कम हुआ, छल कपट कम करना कम हुआ, तो समझ लेना कि हम सचमुच हम गुरु के शिष्य कहलाने का अधिकारी हैं। और नहीं हो रहा है तो कंठी पहन लेने से तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। बात है gurupurnima का की कि आज हम लोग gurupurnima के अवसर पर एकत्र हुए हैं। गुरु का अर्थ होता है भारी। गुरु का अर्थ दीक्षा देने वाला होता है। अब अनेक गुरु ऐसे हैं जो जबरदस्ती दीक्षा देते हैं लोगों को, पता नहीं क्या फायदा होता होगा दीक्षा दे करके, कंठी माला पहना करके। ऐसे गुरु मिलेंगे आपको, कभी-कभी ऐसे लोग आ जाएंगे, संत हैं, साधु हैं, आपके मन में श्रद्धा है, भक्ति है, भावना है, प्रेम है, आप सेवा कर, आप सेवा करते हैं, तो आपके घर में ऐसे भी साधु गुरु आएंगे जो आएंगे, आप स्वागत सत्कार करोगे, सब कुछ हो जाएगा, कथा सत्संग भी हो जाएगा। और जब भोजन बनेगा तब वो साधु या गुरु कहेंगे तुमने दीक्षा लिया नहीं, कंठी पहना नहीं, पहना नहीं पहने, तो कहे जब तुम दीक्षा लोगे तब भोजन करेंगे। अब वो, वो चेला के चेला बने तैयार बैठा बेचारा। ऐसे कोई साधु आ जाए ना तो हाथ जोड़कर कह देना महाराज भूख लगी है तो खा लो, नहीं तो हम लोग बना, हम लोग, हम लोग बना भोजन हम लोग खा लेते हैं, आपको रहना है रहो, नहीं तो जाना है जाओ, कोई पाप नहीं लगेगा।
गुरु कौन? गुरु का अर्थ होता है वजनदार, गुरु का अर्थ होता है भारी। जो भारी है, वजनदार है, वो गुरु है। तो भारी किससे? शरीर से भारी नहीं, ज्ञान से वजनदार, आचरण से वजनदार, सदाचार से वजनदार, त्याग से वजनदार। जिनमें त्याग हो, जिनमें ज्ञान हो, चरित्र हो, आचरण हो, सदाचार हो, त्याग वैराग्य हो, वह भारी है, वह गुरु होता है। और ऐसे गुरु की जब हम सेवा करेंगे तब उस गुरु के लिए हमारे मन में समर्पण होगा, तब धीरे धीरे करते करते उनके जीवन का आचरण हमारे जीवन में आता चला जाएगा। लेकिन हमें भी ईमानदार बनने की आवश्यकता है, हमें निश्चल बनने की आवश्यकता है। गुरु के पास जाकर लोग कहते हैं महाराज आशीर्वाद दीजिए। ठीक है, गुरु का आशीर्वाद तो अपने आप मिलेगा, मांगने की जरूरत क्या है, काम वैसा करो ना। गुरु के पास जाओ, संतों के पास जाओ, तो कभी ये मत कहो कि महाराज आशीर्वाद दे दो, कोई धान बढ़िया हो जाए, कि व्यापार में उन्नति हो जाए, कि व्यापार अब मुनाफा ज़्यादा हो जाए। ये तो हो ही, काम करो हो जाएगा। गुरु के पास जाओ तो आशीर्वाद मालूम, संत, संत के पास जाओ तो यही आशीर्वाद दे महाराज गुरु जी, ऐसा आशीर्वाद दो कि मेरा मन हमेशा शांत रहे, मैं हमेशा सुख से प्रसन्नता से जीवन जीऊं, ऐसा आशीर्वाद मांगो। मैं जीवन भर भक्ति करता रह जाऊं, मेरे द्वारा किसी को दुख न मिले, ऐसा आशीर्वाद मांगो ना। आशीर्वाद की बात आई तो कई बार मैं कहा हूं, इस Chhattisgarh में छुई खदान में, राजनांदगांव जिले में छुई खदान है, वहाँ एक कार्यक्रम था। कार्यक्रम का अंतिम दिन पूजा हो रही थी। 28-30 साल की एक युवती आई, गर्भवती थी, एकदम निकट, जैसे मंच बिल्कुल निकट आ गए मेरे। कहे महाराज जी, गुरु जी आशीर्वाद दीजिए। उनका बेटा खुश रहो, सदैव प्रसन्न रहो। तो गुरु जी नहीं, ऐसे आशीर्वाद नहीं चाहिए। तो कि क्या आशीर्वाद चाहिए? तो देखो उस युवती 28-30 साल की पहली बार मिली रही होगी मुझे, उसके बाद तो मेरे उधर जाना ही नहीं हुआ। वो क्या कहती है, गुरु जी मैं गर्भवती हूँ, मुझे बच्चा होने वाला है, आप मुझे ये आशीर्वाद दो मेरे होने वाला बच्चा आप जैसा साधु बने। अद्भुत है ना, है दम हिम्मत ऐसी ही मांगने की।
अब उसके मन में किसकी भावना है? कम से कम उसके गर्भ में जो बच्चा उसका संस्कार तो अच्छा बनेगा ना, साधु बने या ना बने, अच्छा आदमी तो बनेगा। तो आ-, गुरु के पास जाते हो आप तो आशीर्वाद जब मांगना हो तो बस यही कहो कि मैं अच्छा जीवन जीऊं, मेरा ज्ञान बढ़े, मेरा प्रेम बढ़े, मेरी भक्ति बढ़े, मेरी सेवा बढ़े, मेरे मन का संतोष बढ़े, मेरे मन की शांति बढ़े, यही आशीर्वाद मांगो। और यही आशीर्वाद जो देता है वो गुरु होता है। गुरु जो सच्चा गुरु आपको ये नहीं कहेगा कि जा तुम्हारा धन बढ़ जाएगा, कि पैसा बढ़ जाएगा, कि नौकरी मिल जाएगी। ये तो धंधेबाज गुरु लोग कहने वाले होते हैं। ऐसे गुरु की याद नहीं करना है हमको आज। हमको तो उस गुरु की याद करना है जो सचमुच में गुरु है। और गुरु की याद करके, गुरु की भक्ति करके क्या बनना है? गुरु बनना है। मैंने कहा था कि गुरु का अर्थ क्या होता है? वजनदार। और वजनदार किससे? चरित्र से, ज्ञान से, भक्ति से। आपका पैसा बढ़, आराम से जीवन जियोगे, बड़ा मकान बना लोगे, बड़ी गाड़ी खरीद लोगे और महंगे महंगे सब सामान खरीद लोगे, सोने चांदी के गहने पहन लोगे, लेकिन ये सब होने के पश्चात आपके मन की शांति चली गई, आपका पैसा बढ़ा, मकान बढ़ा, जमीन जायदाद बढ़े और सब बढ़ा, किंतु आपके मन में शांति नहीं, प्रसन्नता नहीं, चैन नहीं है, तो फायदा क्या है? थोड़ा ही पैसा हो, कहो इतना हो, इतना मकान हो कि रहने भर का मिल जाए, इतना धन हो कि खाने पीने के लिए, बाल बच्चों निर्वाह के पढ़ाने लिखाने के लिए हो जाए, ऐसे मेहनत करो सब होता रहेगा। लेकिन सबसे बड़ा धन आपका, आपके मन का चैन, आपके मन का सुकून, आपके मन की शांति, आपके मन की प्रसन्नता और आपके मन का संतोष। तीनों लोक की संपदा सो दिनों धान जो कहा गया ना, ये तीन लोक संपदा क्या है? जिसके मन में संतोष है, समझ लो उसे पूरी दुनिया का राज्य मिला हुआ है। ये संतोष ही दुनिया का राज्य है। गोधन, गजधन, बाजधन और रतन धन खान, जब आवे संतोष धन सब धन धूरी समान। सदगुरु कबीर कहते हैं गोधन, गाय धन। पहले जमाने में धन गाय हुआ करती थी। ये रुपया पहले जमाने में नोटों का प्रचलन नहीं था, सिक्का नहीं हुआ करते थे।
शास्त्रों पढ़ो तो बड़े बड़े जंगल हुआ करते थे, एक एक आदमी के पास सौ, दो सौ, चार सौ, हजार हजार गाय होती थी। आदमी को कुछ खरीदना है, दो गाय ले लिए, उसको दे दिए, वहाँ से कुछ खरीद करके ले आए। गाय ही बस लेन देन का माध्यम हुआ करता करती थी। तो गोधन, गजधन, गज हाथी, हाथी धन है, बाज धन, बाजी घोड़ा। साहब कहते हैं हाथी धन है, गाय धन है, घोड़ा धन है, हाथी धन है, और रतन धन खान, और ये जो रतन है, हीरा मोती पन्ने पुखराज, ये सब भी धन है। लेकिन जब आवे संतोष धन, सब धन धुर समान, संतोष के समान ये कोई धन नहीं है। जो उसके मन में संतोष है वो आराम की जिंदगी जीता है, और संतोष नहीं है तब चीज़ें तो बहुत बढ़ गई, नींद नहीं आएगी आपको रात में। इसलिए देखो, ठीक से भूख लगे, शरीर स्वस्थ हो, और जो भूख लगे जो खाओ वो पच जाए, शरीर में कोई रोग ना हो, ठीक से भूख लगे समय से, और जो खाओ ठीक से पच जाए। आपस परिवार में जो लोग रहते हैं उनमें एक दूसरे के प्रति प्रेम हो, विश्वास हो, सेवा समर्पण भाव हो, और मन में शांति हो। इसके बाद आपको और क्या चाहिए? इससे बड़ा सुख और क्या मिलेगा? पैसा, पैसा बढ़ गया और शरीर रोगी हो गया, पैसा बढ़ गया, मुकदमे बढ़ गए, धन संपत्ति बढ़ गए तो मुकदमे बढ़ गए, तो आपका धन या पैसा क्या करेगा? न तो आप खा पाते हो, न तो ठीक से सो पाते हो। किसी व्यक्ति ने, किसी विचारक ने एक बहुत बढ़िया बात कही है, सुखी आदमी कौन? किस आदमी सुखी कहा जाए? जो आदमी जि, जो आदमी वकील और डॉक्टर को, को खोजता नहीं है, जो डॉक्टर और वकील के पीछे नहीं घूमता, और जिसके आदमी जिसके जिसके पीछे जिसके पीछे पुलिस नहीं घूमती, समझ लो सुखी हो। तुम पैसा तो बढ़ गया, अब डॉक्टर के पीछे चक्कर लगा रहे हो, और आए दिन डॉक्टर से डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेकर के चक्कर लगा रहे हो डॉक्टर के यहाँ, वकीलों के यहाँ लाइन लगा रहे हो, और तुम्हारे पीछे पुलिस घूम रही है, कौन सा सुख मिला तुमको? आप डॉक्टर और वकील को ना ढूंढें और आपको पुलिस ना ढूंढे, बस खत्म, समझ लो बड़े सुखी आदमी हो आप। क्या कमी आपके पास है?
जीवन को ऐसा जीना है, इसी के लिए गुरु की आवश्यकता होती है। पैसा कमाओ, लेकिन पैसे के पीछे आपके शरीर की भूख और रात की नींद और परिवार का प्रेम, ये कभी नहीं घटना चाहिए। यदि आपको बराबर भूख नहीं लगती है, रात में नींद नहीं आती है, परिवार में कला है, तो समझ लेना आप महादरिद्र और अभागा आदमी हो। न भक्ति काम आएगी, न पूजा काम आएगी, न गुरु काम आएगा, कोई काम नहीं आएगा। किसके लिए कर रहे हो ये सब? शरीर की भूख न घटे, मतलब शरीर में बराबर भूख लगती रहे, मन में शांति बनी रहे और परिवार में आपस में प्रेम विश्वास बना रहे, इसी के सीख पाने के लिए गुरु की आवश्यकता होती है। लेकिन आदमी इस बात पर ध्यान नहीं देता है। पैसा पैसा पैसा, ठीक है, पैसा कमाओ, पैसे जितना कमा सकते हो उतना कमाओ, उसके लिए कोई मनाही नहीं है, लेकिन गलत तरीके से पैसा मत कमाना। बेईमानी करके, छल कपट करके, राग द्वेष करके, झूठ बोल करके, घूस ले करके, मिलावटबाजी करके, किसी को तकलीफ दे करके पैसा मत कमाओ। इससे पैसा बढ़ेगा आप, आपका, लेकिन रात की नींद खत्म हो जाएगी, कोई फायदा नहीं है। किसी ने एक छोटी सी बात कही है, लेकिन ये छोटी सी बात इतनी वजनदार है कि जीवन का सारा भेद इसमें समाया हुआ है। सुखी कौन? एक प्रश्न है, सुखी कौन? वो प्रश्न मैं आप लोगों से भी पूछ रहा हूं, सुखी कौन? सोने की, देख मेरे प्रश्न को सुनना जरा, सोने की चेन पहनने वाला सुखी है या चैन से सोने वाला सुखी है? याद कर लेना है। सोने की चेन भले मत पहन पाओ, लेकिन चैन से सोने वाला जरूर बनो। और चैन से सोने के लिए पैसा नहीं चाहिए, चैन से सोने के लिए ज्ञान चाहिए, भक्ति चाहिए, प्रेम चाहिए, संतोष चाहिए। इसी के लिए गुरु की आवश्यकता होती है। कि मैंने कहा था शुरू में ना कि गुरु जीवन दाता होते हैं। जीवन को कैसे जीना है इसकी सीख गुरु देते हैं। और उसके साथ साथ जीवन का जो उद्देश्य है, उद्देश्य क्या है? आत्मकल्याण की प्राप्ति, परमानंद की प्राप्ति, उसे हम मोक्ष की प्राप्ति, ब्रह्म की प्राप्ति, परमात्मा की प्राप्ति, ये सब कहते हैं। और दुनिया में कहीं मिलने वाला नहीं है। इसकी सीख गुरु के पास। इसीलिए हम गुरु को याद करते हैं।
मानस आप लोग अच्छी तरह से पढ़ते हो। Chhattisgarh में रामचरित मानस तो गांव-गांव में प्रतियोगिता होती है। मानस में प्रसंग आता है नवधा भक्ति का। राम जी सबरी से नवधा भक्ति कहते हैं। उसमें तीसरी भक्ति में, में बताया गया है, गुरुपद पंकज सेवा तीसर भक्ति अमान। तीसरी भक्ति क्या है? गुरुपद पंकज सेवा, गुरु के पद पंकज पैर कमल की सेवा। इसका मतलब ये नहीं है गुरु के पैर में रात दिन घी से मालिश करते रहा, गुरु बेचारा परेशान हो जाएगा। मतलब गुरु का ध्यान करते हुए, मतलब गुरु ने जो उपदेश दिया है उस उपदेश का जीवन में आचरण, और कैसे? अमान, मान रहित होकर, अहंकार अभिमान रहित होकर, विनम्र बन करके गुरु के बताए रास्ते पर चलना, ये तीसरी भक्ति है। चाहे इसे, इसे तीसरी भक्ति कहो, चाहे पहली भक्ति कहो, चाहे आखिरी भक्ति कहो, भक्ति तो भक्ति होती है। वहाँ तो प्रथम नौधा भक्ति का हेतु लिए नौ प्रकार की भक्ति बताई गई है। भक्ति का अर्थ ही होता है समर्पण, और समर्पण में अपने को खाली कर देना होता है। और जो खाली कर देता है अपने को, धीरे धीरे वो भरता चला जाता है। और जिसका मन पूरा का पूरा भर गया, शांत संतुष्ट हो गया, वो गुरु हो गया। यही तो सीख लेना है ना, और क्या लेना है। वैसे असली गुरु सबके भीतर बैठा हुआ है, सबके भीतर। वो गुरु क्या है? विवेक, ज्ञान, आत्मा, ये जीव ही गुरु है। और जीव का गुण क्या है, जीव का लक्षण क्या है? ज्ञान। तो ज्ञान गुरु है। लेकिन हर जीव ज्ञान स्वरूप होते हुए भी भटका हुआ है, क्योंकि उसे अपने ज्ञान का याद नहीं, ज्ञान की याद नहीं, ज्ञान का ज्ञान नहीं है। जान सबन में बंध रहाई, ज्ञान के भये मुक्त हो जाए, श्री पूरन साहब कहते हैं। ज्ञान तो सब में है, लेकिन बंधा हुआ है। जब ज्ञान हो जाएगा ना कि मैं कौन हूँ, कहाँ बंधा हूँ, किसमें बंधा हूँ, कैसे बंधा हूँ, कैसे छूटेगा, किस व्यवहार से छूटेगा, किस कर्म आचरण से छूटेगा, प्रेरणा कहाँ से मिलेगी, जब इसका ज्ञान हो जाएगा और ज्ञान होकर उस रास्ते पर जब चलेंगे तो फिर मुक्ति मिल जाएगी। तो जो ज्ञान गुरु है, ज्ञान गुरु हम चेला कबीर साहब ने एक पद में कहा है, लेकिन उस ज्ञान का स्मरण हमें नहीं है। हमारे भीतर खजाना गड़ा हुआ है। जैसे कोई व्यक्ति है, एकदम दरिद्र व्यक्ति है, भीख मांग करके मुश्किल से जीवन गुजर करता है, भटक रहा है दर बदर। कोई एक व्यक्ति मिला और कहा, अरे तुम भीख मांग रहे हो, भटक रहे हो, एकदम कहाँ कहाँ ठुकराए जा रहे हो, दुत्कारे जा रहे हो, तुम्हारे घर में तो खजाना गड़ा है, तुम तो महाधनवान व्यक्ति हो। उस व्यक्ति ने कहा, भैया आप मेरा अपमान क्यों करते हो, कुछ देना हो तो दे दो, मुझे धनवान का अगर खजाने के मालिक कहकर मेरा अपमान क्यों करते हो? और व्यक्ति कहता है, मैं तुम्हारा अपमान नहीं कर रहा हूँ, मैं सचमुच में बता रहा हूँ कि तुम तो खजाने के मालिक हो, तुम्हारे पास तो अपार खजाना है, तुम भी क्या मांग रहे हो, तुम हजारों लाखों व्यक्ति का भरण पोषण कर सकते हो। वो व्यक्ति को विश्वास नहीं होता, तो कहता चलो तुम्हारे घर, बताने वाला कहता चलो तुम्हारे घर, उसे घर लाता है और घर ला करके कहता यहाँ पर खोदो। उसने खोदना शुरू किया, विश्वास तो नहीं था लेकिन कहा इसलिए खोदना शुरू किया। कुछ देर चार छः फीट खोदा तो एक बड़ा सा खजाना अंदर गड़ा हुआ मिला। उसी के घर में खजाना था, नहीं जानता था, इसलिए भीख मांग रहा था, जगह जगह ठोकर खा रहा था, गिड़गिड़ा रहा था। बताने वाले ने खजाना बता दिया, कितना वो उपकार किया, यदि वो बताने वाला न मिलता तो ज़िंदगी भर भीख मांगते मांगते दुत्कार जाते हुए व्यक्ति वो मर जाता दुनिया से। लेकिन बता दिया खजाना मिल गया, अब माला माल हो गया, अब खुद अपना खाता खिला है, हजारों लाखों को खिलाता है। तो जिन्हें खजाना बताया उसका उपकार कितना है जीवन में, बस गुरु यही बताते हैं। हमारे भीतर खजाना भरा हुआ है, हम खजाने के मालिक हैं, लेकिन कहाँ कहाँ भीख मांगते घूम रहे हैं, जगह जगह किस किस की भीख मांग रहे हैं, और जगह जगह <clears throat> ठुकराए जा रहे हैं, गिड़गिड़ा जा रहे हैं, ये देवी वो देवता, ये मंदिर, ये पानी, पानी पत्थर, पेड़ पहाड़ का आदमी सिर आगे आदमी सिर झुका रहा, गिड़गिड़ा रहा, हाथ जोड़ रहा है। क्यों? अपने खजाने का, अपने आत्मधन का, रामधन का पता न होने के कारण से। गुरु उस रामधन का पता बता दे, तुम कहाँ भटक रहे हो, कहाँ ठोकर खा रहे हो, हमें विश्वास नहीं होता।
लेकिन धीरे धीरे गुरु के पास बैठते गए, बैठते गए, बैठते गए और जैसा गुरु ने बताया वैसा काम करते गए, करते गए, उस रास्ते पर चलते गए, चलते गए। और तब एक दिन वह आता है जब भीतर का खजाना हमें मिल जाता है, हमारा वास्तविक धन का पता हमें मिल जाता है और हम माला माल हो, हमारी दरिद्रता खत्म हो जाती है। इसीलिए कहा गया है कि गुरु समान दाता नहीं, याचक से समान, गुरु समान कोई दाता नहीं है। वस्तु अमोलक दे मेरे सदगुरु, भली बताई बाटा। गुरु समान नहीं दाता जग में, गुरु समान नहीं दाता, एक भजन में कहा गया वस्तु अमोलक दे मेरे सदगुरु। हम गुरु की सेवा किससे करते हैं? रुपया, पैसा, खाने पीने की चीज़ें, कपड़ा लत्ता, ये सब चीज़ें नाशवान हैं, आज है कल नहीं रहने वाला है। लेकिन गुरु ने हमें अमर आत्मा का ज्ञान दे दिया। उस अमर आत्मा का ज्ञान पा करके आज हम अमर हो जाते हैं। इसलिए गुरु के समान कोई दाता दुनिया में नहीं है। माता पिता को उपकार है, जीवन में बहुत उपकार है माता पिता का। उन्होंने जन्म दिया, पाला पोसा, लिखाया पढ़ाया, योग्य बनाया, बहुत उपकार है उनका। जिन्होंने हमें विद्या का दान दिया उसका भी बहुत उपकार है हमारे जीवन में। लेकिन सबसे बड़ा उपकार तो जिन्होंने हमें ज्ञान दान दिया, हमें आत्मबोध दिया और जीवन का वास्तविक मर्म बताया, उस गुरु का जो उपकार है उसके समान किसी का भी उपकार नहीं है। इसीलिए कहा गया है कि गुरु सबसे महान होते हैं। इसीलिए कहा गया कि गुरुर्देवो गुरुर्धर्मो गुरुनिष्ठा परम तपा। गुरु ही देव है, गुरु ही धर्म है, इसलिए गुरु के प्रति जो निष्ठा रखना परम तप है। गुरु परतरम नास्ति नास्ति तत्वम गुरु परम। गुरु के समान कोई नहीं है और गुरु से बढ़कर भी कोई नहीं है। तो दो गुरु होता है, एक तो बाहरी गुरु जो हमें आत्मा का ज्ञान देता है और एक भीतर गुरु जो आत्मा है। बाहरी गुरु द्वारा अपने भीतर के आत्मा रूपी गुरु का ज्ञान प्राप्त करके मन को समेट लेना बाहर से, मन के जो राग द्वेष विकार हैं इनका त्याग करके मन को सेवा भक्ति सत्संग द्वारा मन को निर्मल बना करके भीतर का जो गुरु है आत्मा, उसे मन को लीन कर देना, बस खजाना मिल गया। और यही gurupurnima मनाने का फल होना चाहिए। धीरे धीरे इसी रास्ते पर हमें चलना होगा।
और जब इस रास्ते पर चलेंगे सब दरिद्रता खत्म हो जाएगी हमारी, हम भीतर से पूरा का पूरा शांत हो जाना। जैसे गुरु का अर्थ होता है जो शांत है, शीतल है, संतुष्ट है, ऐसे ही सब कुछ हमारे पास है, शांति नहीं, शीतलता नहीं है, संतोष नहीं है, इसलिए हम दरिद्र बने हुए हैं। गुरु की भक्ति करते हुए, गुरु की सेवा करते हुए, गुरु बताए रास्ते पर चल करके शांति, संतोष, शीतलता का अनुभव करें और अंत में सेवा भक्ति सत्संग करते हुए मन को निर्मल बना करके बाहर से समेट कर आत्मलीन कर दें। अनंत शांति का सुख मिल गया, हमारा वास्तविक धन मिल गया, सब दरिद्रता खत्म हो गई, भटकना बंद हो गया। गुरु ने, गुरु वही का ज्ञान देते हैं, इसलिए हम गुरु को याद करने के लिए gurupurnima का पर्व मनाते हैं और गुरु के उपकार को स्मरण करते हैं। आज हम लोग इस kabir bramhcharini ashram nawagao, कतना nawagao में एकत्र हुए हैं। गुरु की याद करें, उन्होंने जो ज्ञान दिया है उस ज्ञान की याद करें, और याद करने का अर्थ है उस ज्ञान के अनुसार से जीवन का कर्म, व्यवहार, आचरण करना, वैसा करें। और धीरे धीरे जहाँ रहते हैं वहीं से लोगों के साथ प्रेम विश्वास का भाव बना करके निष्काम और निर्मोह हो, हो करके मन को वास्तविक जो गुरु है, अपना आत्मा, अपना स्वरूप भाव उसमें स्थित कर लें तो हमारी जन्म जन्म की जो भूख है खत्म हो जाएगी, भटकाव खत्म हो जाएगा और हमारा मानव जीवन पाना सार्थक हो जाएगा और gurupurnima मनाना भी हमारा सार्थक हो जाएगा। आज gurupurnima के इस अवसर पर एकत्र हुए हैं। मैं अपनी ओर से और पूरे समाज की ओर से सबके लिए यह मंगल कामना करता हूँ कि जो जहाँ हैं अपना अपना जैसे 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 उनकी योग्यता है, अपने अपनी योग्यता के अनुसार से अपने घर के द्वार का काम करते, खेती किसानी का काम करते हुए, लोगों से प्रेम व्यवहार का, प्रेम विश्वास का व्यवहार करते हुए सेवा भक्ति के मार्ग में आगे बढ़ें और आगे बढ़ते हुए सच्चे सुख, शांति, प्रसन्नता का अनुभव करें और मानव जीवन सफल बनाएं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबको धन्यवाद देते हुए अपनी वाणी को विराम।
बोलिए सदगुरुदेव।